हेलो साथियों, नमस्कार, मैं राजेश। दोस्तों, आज हम लोग घटना चक्र की घटना चक्र की छठवीं Practice Set करने जा रहे हैं, जो आपका एग्जाम होने वाला है ग्यारह फरवरी 2024 में RO/ARO prelims का। उसी के लिए मेरे भाई हम लोग घटना चक्र की छठवीं Practice Set करने जा रहे हैं। इसके पहले हम लोग पांच Practice Set बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर लिए हैं। आप लोग नहीं देखें तो आप लोग चैनल पे जाके वीडियो देखें। आज की हमारी जो घटना चक्र की छठवीं Practice Set है मेरे भाई, यह सामान्य हिंदी की Practice Set है। इसके पहले हम लोग जीएस का भी पांच Practice Set कर लिए हैं और इसके बाद हम लोग ये छठवीं हो जाएगी तो जीएस के छठवीं हम लोग करेंगे। तो साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण ये हमारे लिए क्यों है RO/ARO के एग्जाम में मेरे भाई, क्योंकि घटना चक्र के बारे में आप सबको पता है साथियों, ये ऐसे ही प्रश्न को बनाता है जो एग्जाम में कई कई बार पूछे गए हैं। आयोग वाले एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं या तो नए प्रश्न होते हैं। वो ऐसे नए प्रश्न होते हैं जो इन्हीं रिपीटेशन के आधार पर बनाया जाता है कि कैसे नए प्रश्न बनते हैं। इन्हीं को मिलाकर मेरे भाई पूरा प्रश्न तैयार किया जाता है। इसके आप प्रैक्टिस के रूप में न लीजिएगा, इसे आप लोग एग्जाम पेपर के रूप में लेंगे तो समझ में आएगा। साथियों, घटना चक्र ही ऐसी एक महत्वपूर्ण संस्था है जिसमें आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन कर ले रहे हैं, जितना कर ले रहे हैं, लगभग उतना ही आपको एग्जाम में आप लोगों का क्वेश्चन होता है। ये बात एकदम फैक्ट है। तो हम लोग चलते हैं आज की हमारी पहली छठवीं Practice Set देखते हैं। और साथियों, थोड़ा सा मैं अपने बारे में कह दूं, क्योंकि ऐसा ये मंच है हमारा जहां पर इसमें महत्वपूर्ण संस्थाओं का कंटेंट का Practice Set करवाया जाता है, जैसे घटना चक्र, दृष्टि आईएएस, gs world, ध्येय आईएएस, ऐसी बड़ी महत्वपूर्ण संस्था का एकदम जो क्रेडिबल चीज़ें होती है वो आपके सामने रखा जाता है। ऐसा नहीं कि अपने अपने मन से ही हमने कुछ मनमानी प्रश्न छाप कर मसालेदार आपके सामने परोस दिया और उसी को आप लोग करिए, तो ऐसा नहीं करेंगे मेरे भाई। तो आप सबका भी मेरे भाई कर्तव्य थोड़ा सा बनता है हमारे लिए कि आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो उससे हमें बहुत बड़ा मोटिवेशन मिलेगा साथियों, क्योंकि हमारे पास संसाधन तो नहीं है, लेकिन हम लोग जो भी संसाधन है उसी को लेकर हम लोग काम कर रहे हैं, तो उससे हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी, बहुत ज़्यादा उत्साह मिलेगा। तो चलिए हम लोग पहला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। ये सामान्य हिंदी का हमारा Practice Set बहुत ही बेहतरीन। और शुरुआत के हमारे विलोम के प्रश्न हैं। विलोम वाले प्रश्न में देखते हैं हम लोग क्या दिया है। अनुनासिक, मेरे भाई क्या है, अनुनासिक का विलोम क्या है? तो मेरे भाई अनुनासिक का विलोम निर्नुनासिक होता है। कहाँ, जहाँ पर अगर आपको अनु मिल जाए तो वहाँ पर ये आप लोग दिमाग लगा लीजिए, यहाँ पर निर ज़्यादातर लगेगा, तो निर लगाने से विलोम बन जाएगा, तो यहाँ निर्नुनासिक हो जाएगा। और यहाँ पर ये नासिक दिया है, ये भी गलत है। ऐतिहासिक तो एकदम गलत है, यहाँ पर सामासिक में यहाँ कंफ्यूज ना होइएगा, निर्नुनासिक है। आगे बढ़े हम लोग देखें दूसरे में मेरे भाई क्या दिया है हमें।
दूसरे में कह रहा है कि आधुनिक, आधुनिक का विलोम क्या है? तो आप लोग हिस्ट्री पढ़ते हैं, उसमें एक आधुनिक होता है और प्राचीन होता है। तो आधुनिक का उल्टा, आधुनिक का विलोम मेरे भाई प्राचीन होता है, ये याद रखिएगा आप लोग। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा ये सत्य हो जाएगा। ये समीचीन, अर्वाचीन और प्राचीन का एक दूसरा नाम होता है अर्वाचीन, यही है, लेकिन हमें दोनों जब दिया है तो आधुनिक का हम प्राचीन लगाएंगे, ये हो जाएगी हमारा सही ऑप्शन नंबर सी सत्य है। तीसरा वाला देखते हैं हम लोग क्या दिया है मेरे भाई, उपजाऊ। उपजाऊ का विलोम क्या है? तो हमें पता है मेरे भाई, उपजाऊ पूछ रहा है, जिस रूप में पूछता है उसी रूप में हमें विलोम बताना होता है, उसका रूप नहीं बदलना है, ये नहीं कि अर्थ बदलने हो जाएगा। तो उपजाऊ का अनुपजाऊ होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका हमारा उत्तर हो जाएगा, उपजाऊ। और सिंचित का मतलब मेरे भाई ये होता है, तो इसका सिंचित का उल्टा सूखा हो जाएगा। और यहाँ पर बंजर है, बंजर का उल्टा मेरे भाई उर्वर हो जाता है, उर्वर। तो जो भी चीज़ें हम लोग उसको भी करते चलेंगे जो विकल्प में दिए हुए हैं, क्योंकि विकल्प क्लियर करने से मेरे भाई हमारी प्रोडक्टिविटी चार गुना बढ़ जाती है, क्योंकि जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उसे हमको करना होगा, जो सरल चीज़ें हम लोग वैसे निकल जाएंगे। तो साथियों हमको रफ्तार दुगनी करनी होगी बहुत ही तेज़ी से, क्योंकि एक, एक बागी टू फिल्म का एक डायलॉग है कि जब ज़िंदगी हमारी दांव पर लगी हो तो हमें अपनी रफ्तार दुगनी करनी चाहिए। तो यही है मेरे भाई, जैसे जैसे हम लोग का एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है हम लोग को मेहनत दुगने तरीके से करना पड़ेगा। आगे देखें हम लोग चौथे में क्या लिखा है। इसके बाद मेरे भाई कब एग्जाम है, इसके पहले 2021 में आई थी ये RO/ARO की भर्ती, अब 2024 में ये आई है, आगे कब आएगी कोई भरोसा नहीं। अगर आप लोग ज़रा सा भी लापरवाही किए मेरे भाई तो हो सकता है बहुत से लोग को मौका न मिले और जिनको मौका मिलेगा वो इस, इस रेस से बाहर हो जाएंगे, तो ऐसा भी हो सकता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं चौथे में स्वाभाविक। स्वाभाविक का विलोमार्थी शब्द है। स्वाभाविक इंग्लिश में मेरे भाई ऑटोमेटिक जिसे बोला जाता है, तो स्वाभाविक का विलोम यहाँ पर क्या होगा? तो मेरे भाई अस्वाभाविक, ऑप्शन नंबर सी इसका ये अस्वाभाविक हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ये। और स्वचालित का यहाँ पर क्या होता है मेरे भाई, नियमित हो जाता है इसका, स्व ये नियमित, स्वाभाविक का स्वचालित का उल्टा नियमित और स्वाभाविक का उल्टा विलोम अस्वाभाविक। आगे चले हम लोग देखते हैं क्या है यहाँ पांचवें में, किस विकल्प में सही विलोम युग्म है। चारों ऑप्शन में जोड़े दिए गए हैं और कौन सा जोड़ा हमारा सही है उसी को बताना है। शब्द दिया है और उसका विलोम दिया है। तो देखें मेरे भाई क्या है हमारा यहाँ पर, ऑप्शन ए में दिया है। ऑप्शन ए में दिया है मेरे भाई नूतन पुरातन, यही सही है। नूतन का उल्टा मेरे भाई पुरातन होता है, दोनों को एक ही रूप में है। यदि आपसे मतलब जिस रूप में पूछे उसी रूप में बताना है। तत्सम में पूछे तो तत्सम में उसका बताना है विलोम, तद्भव में पूछे तो उसका विलोम तद्भव में बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सत्य है, नूतन का पुरातन। और यहाँ जोड़ का मेरे भाई मेल दे दिया है, जोड़ का मेरे भाई घटाव होना चाहिए, इसलिए यह गलत हो गया। और यहाँ पर निषिद्ध, निषिद्ध का तुच्छ दे दिया, तुच्छ नहीं होगा, निषिद्ध का विहित होता है, विहित हो जाएगा। और पांचवें में जो यहाँ पर डी में मेरे भाई कर्कश दिया है, ये कर्कश नहीं होगा, यहाँ पर कर्कश का, ये कर्कश का खुरकुश नहीं होगा, ये मधुर हो जाता है, कर्कश का मधुर। तो सारी चीज़ों को हम लोगों ने देख लिया। फिलहाल ऑप्शन नंबर ए हमारा सत्य है। आगे देखें छठवें में भाव, भाव का विलोम क्या है? तो मेरे भाई भाव का विलोम होता है अभाव, ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पर कुछ ये दिखा है भावहीन, भावहीन का मतलब मेरे भाई हो जाता है भावपूर्ण या भावयुक्त, तो भावपूर्ण हम लोग लिख देते हैं। और यहाँ पर, यहाँ पर ये विभाव अनुभाव तो होगा ही नहीं, लोग यहीं कंफ्यूज होते हैं, तो इसको मैंने क्लियर कर दिया। तो भाव का अभाव। आगे देखें सातवें में देखें क्या लिखा है, रथी। मेरे भाई रथी का विलोम क्या होगा? तो ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होंगे, सर ये सारथी होगा? नहीं मेरे भाई, सारथी का मतलब तो ये होता है जो रथ का ड्राइवर होता है, रथ को हाँकने वाला होता है, वो होता है सारथी, उसका मतलब सारथी होता है। तो रथी का उल्टा बीरथी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा सत्य है यहाँ पर। बाकी अर्थी महारथी ये सब पे ध्यान न दीजिए, इसका ये नहीं है। आगे हम लोग बढ़ें, रोपण। देखें रोपण का विलोम क्या है, बहुत बार ये एग्जाम पूछा है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ का विलोम में। रोपण का विलोम शब्द क्या है? तो मेरे भाई रोपण का मतलब होता है किसी जड़ को लगाना, किसी चीज़ की जड़ को लगा, जैसे हम लोग धान लगाते हैं तो कहते हैं रोपाई हो रही है, तो उसकी जड़ को ही लगाते हैं ना। जब जड़ को लगाया जाता है तो रोपण बोला जाता है, जब जड़ को उखाड़ कर फेंक दिया जाता है तो उसे उन्मूलन बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ये सी हमारा उत्तर हो जाएगा। जैसे गांधी जी ने जो छुआछूत का उन्मूलन किया, यानी छुआछूत को जड़ को उखाड़ने का मतलब आह्वान किया, तो ऑप्शन नंबर सी उन्मूलन का मतलब जड़ से उखाड़ देना, ऑप्शन नंबर सी हमारा उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ें, देखें लिखा है ह्रस्व, ह्रस्व का विलोम क्या है? ह्रस्व आप लोग सुने होंगे मेरे भाई, ये धमकियों में बहुत प्रयोग किया जाता है। लोग कहते हैं तुम्हारा हम वो हस्र करेंगे तुम किसी लायक नहीं रहोगे। ह्रस्व मतलब मेरे भाई तुच्छ कर देगा, बहुत ज़्यादा छोटा कर देना। तो यहाँ पर इसका उल्टा क्या हो जाएगा? दीर्घ हो जाएगा, बड़ा। ऑप्शन नंबर ए हमारा ये सत्य है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ें, दसवें में देखते हैं मेरे भाई, निम्नलिखित में से विलोम की दृष्टि से सही शब्द युग्म है। तो हमें चार जोड़ों में से जो सही है उसी को बताना है। तो देखें सही की बात आग्रह यहाँ पर दिया है, यहाँ पर विग्रह दिया है। तो मेरे भाई ये जो विग्रह होता है, विग्रह का उल्टा आग्रह नहीं होगा, अनुग्रह होगा। अनु इसका उल्टा अनुग्रह होगा। अपकर्ष का मेरे भाई यहाँ जो दिया है, अपकर्ष का उपकर्ष नहीं होगा, ये भी यहाँ पर गड़बड़ी कर दिया है। अपकर्ष का मेरे भाई उत्कर्ष होता है। क्या? यहाँ उत्कर्ष, यहाँ उत्कर्ष होगा। और उसर उत्सर्जन का यहाँ विसर्जन दे दिया है। जो विसर्जन है मेरे भाई, विसर्जन का उल्टा आवाहन होता है, आवाहन। तो ये होता है। और यह सही जो है हमारा, सही पूछा है तो सही ये जारज है, जारज औरस, तो ये हमारा सत्य है। जारज का मतलब कोई लीगल पुत्र, औरस का मतलब जो इनलीगल पुत्र होता है। ऑप्शन नंबर सी सत्य है हमारा। आगे बढ़ें ग्यारह में, निम्नलिखित शब्दों में से नियति का पर्यायवाची नहीं है। नियति का पर्यायवाची मेरे भाई, अब देखो पर्यायवाची आ गया ग्यारह से हमारा दस प्रश्न हमारे पर्यायवाची, क्योंकि इसमें छह टॉपिक होते हैं और छह टॉपिक में से हर एक टॉपिक में से दस प्रश्न पूछा जाता है और कुल साठ प्रश्न होते हैं, और जिनमें हमें पचास प्रश्न पाएंगे तभी हम सिलेक्शन की उम्मीद में रहेंगे। तो फिलहाल हम लोग देखते हैं ग्यारह से नियति का पर्यायवाची नहीं है। तो मेरे भाई नियति पर्यायवाची में प्रारब्ध आता है, भावी आता है, दैव्य आता है, शाश्वत आता है, शाश्वत नहीं आता है। तो यही शाश्वत हमारा नहीं है। शाश्वत का मतलब कि मतलब हमेशा रहने वाला, तो ये शाश्वत नियति के पर्यायवाची में नहीं है और बाकी सब लोग हैं यहाँ पर। तो शाश्वत का मतलब होता है अनश्वर, यानी जो खत्म होने वाला नहीं है। तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ें, देखें पार्वती, पार्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो मेरे भाई यहाँ बहुत ही हल्का सा गड़बड़ी किया है, यही हमें दिमाग लगाना। पार्वती पर्यायवाची मेरे भाई गिरिजा, शैलजा, शिवानी, एक और होता है अपर्णा, अपर्णा भी होता है, लेकिन ये अपर्णा गलत लिख दिया मेरे भाई, यहाँ अर्पणा लिख दिया है। तो यही जो उड़ने वाला र है, लड़ा पे लगा रहा होता तब सही हो जाता, तो इसलिए यहाँ पर ये गड़बड़ था। तो हमसे पूछा कौन सा गलत है, तो ऑप्शन नंबर बी पार्वती का पर्यायवाची नहीं है। तो क्यों नहीं है, अगर ये रहा होता तो हो जाता इसकी जगह पर। आगे बढ़ें, तेरह में मेरे भाई कह रहा है बंदर का पर्यायवाची नहीं है, तो बंदर का पर्यायवाची हरि होता है, वानर होता है, शाखा मृग होता है, कीश होता है, लेकिन कपीस नहीं होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा उत्तर हो जाएगा। कपीस मेरे भाई है हनुमान जी की पर्यायवाची है, हनुमान। हम लोग हनुमान चालीसा पढ़ते हैं ना, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस त्यों लोक उजागर, तो ये कपीस हनुमान जी की पर्यायवाची है। आगे बढ़ें, अरे सॉरी, क-, हाँ कपीस तो हनुमान जी के पर्यायवाची है, लेकिन ये सब, ये तीनों जो हैं ये वाले, ये सब बंदर पर्यायवाची हैं। आगे बढ़े हम लोग चौदह में, बहुत बेहतरीन प्रश्न मेरे भाई, आप लोग वीडियो को अंत तक देखें और रोक रोक कर देखें कि हमें कितना आ रहा है, हम कितने पानी में हैं, हमारी तैयारी कितना है, RO/ARO के एग्जाम में हम कहाँ खड़े हैं। तो ये अपने आप को अंदाज़ा लगाना, आप अपने आप को जांच सकते हैं, अपने आप के लिए मास्टर आप ही सबसे बेस्ट हैं। चौदह में क्या है, निम्नलिखित में मोक्ष का पर्यायवाची शब्द है। मोक्ष का पर्यायवाची मेरे भाई, तो यहाँ पर मोक्ष छुटकारा पाना, जैसे नहीं हम लोग यूज करते हैं आम भाषा में, हमने मोक्ष पा लिया तो मतलब हमने छुटकारा पा लिया, तो ये ऑप्शन नंबर सी हमारा यही सत्य है, मोक्ष के पर्यायवाची में आता है ये। बाकी ये सब मौत तो नहीं आएगा, प्राणांत ये भी नहीं आएगा, यही है। देखें छठवें पंद्रहवें में मुकुंद, मुकुंद किसका पर्यायवाची शब्द है? तो मेरे भाई मुकुंद जो है वो विष्णु का पर्यायवाची है। मुकुंद विष्णु पर्यायवाची है। मुकुंद, विष्णु, दामोदर, श्रीपति और उपेंद्र, चक्रपाणि, क्योंकि विष्णु के हाथ में चक्र रहता है तो उसे चक्रपाणि भी कहा जाता है। तो ये मुकुंद के पर्यायवाची विष्णु होता है। पंद्रह का हमारा ए हो जाएगा, उत्तर यही है। और यहाँ पर ये शिव तो नहीं होगा, कामदेव तो मनोज या सुंदर का पर्यायवाची है, सुर तो होगा ही नहीं, तो ऑप्शन ए सत्य है हमारा। आपको जब ज़्यादा जल्दी क्लियर ना हो तो आप एलिमिनेशन लगा दिया करो, ये सोचा करो हाँ कौन नहीं होगा, तो इससे हमारा आ सकता है, गलत होने के चांस कम रहेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? तो मेरे भाई यहाँ पर बहुत ही हल्का सा दिया है, देखें हवा के पर्यायवाची में अनिल आता है, समीर आता है, पवन आता है, लेकिन अनल नहीं आता है। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर हो जाएगा, हवा के पर्यायवाची नहीं है तो अनल नहीं है। अनल मेरे भाई आग के पर्यायवाची होता है, अग्नि की। तो अनिल तो होता है, अनिल हवा का है, लेकिन अनल, यहाँ दोनों में कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है लोगों को। अनल अग्नि, अनल में अग्नि का पर्यायवाची है। आगे बढ़े हम लोग, समीर तो हवा का पर्यायवाची होता है। आगे बढ़े, देखें हंस, हंस का पर्यायवाची नहीं है। तो मेरे भाई हंस के पर्यायवाची में चक्रांश आता है, सूर्य भी आता है, आत्मा भी आता है मेरे भाई, और कलहंस, ये सब शब्द आते हैं हंस में। लेकिन जीमूत ये पर्यायवाची हंस का नहीं है। जीमूत मेरे भाई ये बादल का पर्यायवाची है, बादल का, याद रखिएगा आप लोग। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ हमारा सत्य है। आगे बढ़े हम लोग अठारह में, पर्यायवाची की दृष्टि से एक शब्द युग्म अशुद्ध है। तो कौन सा शब्द युग्म पर्यायवाची में मतलब दिया है वो गलत है? तो देखें गंगा जाह्नवी, ये भी गंगा के पर्यायवाची है। गृह सदन घर के पर्यायवाची, दोनों शब्द एक ही अर्थ बता रहे हैं। मयूर केकी मोर के पर्यायवाची है ये। लेकिन ऑप्शन नंबर बी में मेरे भाई यही गलत है, यही अशुद्ध। क्यों? क्योंकि पानी तो जल का पर्यायवाची हो जाता है, जल में, और पाणी ये जो है ये हाथ के पर, पाणी का मतलब हाथ होता है। जैसे चक्रपाणी आता है ना, तो चक्र में जो हाथ धारण किए हुए हैं विष्णु के आ, आ, जा, आ जाता है, तो उसमें तो पाणी मतलब हाथ, पानी मतलब यह जल, तो यही एक दूसरे के पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन बी उत्तर होगा। उन्नीस में देखते हैं, निम्नलिखित निम्न विकल्पों में से कौन सा पर्यायवाची की दृष्टि से सही नहीं है? तो याद रखना मेरे भाई, ये नहीं पूछ रहा है। तो बहुत लोग ऐसे छोटे-छोटे प्रश्नों पर नहीं की ध्यान न दे पाते हैं, इसलिए उनका आता हुआ प्रश्न चला जाता है। तो हमें बताना है कौन सा पर्यायवाची की दृष्टि से सही नहीं है। तो देखें मेरे भाई, यहाँ पहले में ही दिया है मतंग। मतंग मेरे भाई हाथी का पर्यावा हाथी का पर्यायवाची होता है, और कृषाणु आग यानी अग्नि का पर्यायवाची होता है। तो यही गलत है। ऑप्शन नंबर ए हमारा उत्तर हो जाएगा। और शाखा मृग वानर ये तो बंदर के पर्यायवाची में आते हैं, हिरन सारंग ये भी बंदर में आते हैं, हिमांशु निशाकर ये तो जो रात या जो है चांदनी के पर्यायवाची में आते हैं। तो ये हो गया हमारा। आगे हम लोग आगे बढ़े अगर क्या होगा हम लोगों का बीसवां में, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन पर्यायवाची की दृष्टि से सही नहीं है? तो सही नहीं है पर्यायवाची की दृष्टि से मेरे भाई, इसी को हमें बताना है बीसवां वाले में। तो देखें बीसवां में हमसे क्या पूछा जा रहा है। बीसवें वाले में यहाँ पर भुजंग, भुजंग सर्प यानी सांप के पर्यायवाची में आते हैं। हंस मराल, हंस के पर्यायवाची दोनों हैं, दोनों हंस के बता रहे हैं। वल्लभ प्राणनाथ, ये भी दोनों एक ही शब्द हैं। यहाँ जीमूत और कुरंग दिया है मेरे भाई, यही गलत है। बीसवां का मेरे भाई हमारा ये सी हो जाएगा। जीमूत का मतलब अभी मैंने बताया ये बादल होता है, यहाँ जीमूत का मतलब ये बादल हो जाएगा। और यहाँ पर ये जीमूत शब्द जो होता है वो बादल का हो गया, जबकि कुरंग ये हिरन का पर्यायवाची है।
ये हिरन का पर्यायवाची, तो इसलिए यह गलत है। अब देखें हम लोग 21 पे पहुंच गए। 21 मेरे भाई पूछ रहा है मेरे गुरु के समीप रहकर अध्ययन, यानी अनेक शब्द दे देगा, उसका एक शब्द बताना होगा, तो यही हमारा बताना है। बहुत बढ़िया होता है, गलत नहीं होता हमारा। गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या कहा जाता है मेरे भाई? इसके लिए जो एक शब्द है अंतेवासी है, ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ आश्रमवासी नहीं होगा, ये छोड़ दीजिए, आश्रम में निवास करने वालों का आश्रमवासी। शिष्य भी नहीं होगा, विद्या को मतलब ग्रहण करने वाले को विद्यार्थी, तो ये सब नहीं होगा। आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो ये अंतेवासी याद हो जाएगा, गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाला। 22 में देखते हैं, निम्न में से कौन सा पीछे चलने वाला शब्द के लिए एक है? जो किसी के पीछे चलता है मेरे भाई, जो किसी का अनुसरण करता है, तो उसके लिए एक शब्द क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मेरे भाई बाईसवां का, ये अनुगामी होता है। अनुयायी भी होता है इसका, लेकिन अनुयायी नहीं है तो अनुगामी यहाँ लगा देना, दोनों होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ ए हो जाएगा हमारा, ये सही है। आगे बढ़ें, यहाँ पिछल भी दे दिया है पीछे चलने वाला, तो लोग कुछ लोग इसी को लगा देते हैं, इसको मत लगाइएगा, यही है उत्तर। 23 में देखते हैं, जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों उसके लिए एक शब्द क्या कहा जाता है? तो उसके लिए एक शब्द मेरे भाई अपत, ऑप्शन नंबर ए कहा जाता है। हालांकि इसके लिए एक शब्द और है विपत, तो ये भी कहा जाता है इसके। हमारा जो तेईसवां वाला प्रश्न है, तो तेईसवां में विपत नहीं, सॉरी, पत्रहीन, पतहीन, जिस पत्ते के, जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों तो उसके लिए जो सबसे सही उत्तर होता है अपत। अगर अपत न हो मेरे भाई, अपत के जगह पे पर्णहीन हो, पर्णहीन हो तो आप पर्णहीन को ही लगा देना। अगर पर्णहीन अपत दोनों है तो आप अपत को लगाइए। तो चले हम लोग आगे बढ़ें। 24 में क्या कह रहा है, जिस पर उपकार किया गया हो, जिस पर उपकार किया गया हो, उस किया गया हो तो वो उपकृत हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी उपकृत। उपकार को मानने वाले को मेरे भाई कृतज्ञ कहा जाता है, और जो उपकार को न मानने वाला होता है उसे कृतज्ञ न कहा जाता है। तो याद रखिएगा ये सब चीज़ें। तो और यहाँ पर उर्वरा क्या होता है, जो मतलब जिसमें उपजाऊ की क्षमता होती है, ये होता है। तो ये सब नहीं है जिस पर पूछा जा रहा हमसे, जिस पर उपकार किया गया हो तो उपकृत।
हम ऑप्शन को इसलिए क्लियर करते हैं मेरे भाई कि आप कंफ्यूज न होए, आपको उसके बदले और सारी डाटा प्राप्त हो जाए, जानकारी मिल जाए। क्या है? जो स्त्री कविता रचती है, अगर कवि मतलब पुरुष अगर कविता रचता है तो उसे हम लोग कवि बोलते हैं, लेकिन अगर स्त्री कविता रचती है तो उसे मेरे भाई कवित्री बोलते हैं। यहाँ कवित्री एक ये दे दिया है, ये वाला तो गड़बड़ है, और ऑप्शन नंबर बी में ये सही है। और एक आशु कवि दिया है मेरे भाई, जो तुरंत कविता खड़े खड़े कहीं पर तुरंत कविता रच देता है तो उसे आशु कवि कहा जाता है। और निर्देश ये तो है, होगा ही नहीं, निर्देशिका लिखा है, तो सारी चीज़ों को याद रखिएगा। आशु कवि क्या है यहाँ पर? जो तुरंत कविता रच देता है, तो यहाँ कवित्री हो जाएगा, जो महिला, जो स्त्री कविता रचती है। छब्बीसवां में देखते हैं, देवताओं का उपवन। देवताओं का उपवन के लिए एक शब्द क्या कहा जाता है मेरे भाई? नंदन कानन। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नंदन कानन। कुछ लोग कहेंगे सर ये स्वर्ग भी होता है क्या? नहीं मेरे भाई, ये जैसे इंद्र भी एक देवता हैं तो उन्हीं को नंदन कानन उसी से यह बना है। तो यहाँ पर और जगह कंफ्यूज न होइएगा, नंदन कानन याद कर लीजिए, देवताओं का उपवन। आगे बढ़ें सत्ताईस में। सत्ताईस में क्या कह रहा है भाई? जो व्यक्ति विदेश में रहता हो तो उसके लिए क्या कहा जाता है? तो मेरे भाई प्रवासी, प्रवासी दिवस भी मनाया जाता है हमारे यहाँ नौ जनवरी को, जिस दिन महात्मा गांधी लौटे थे विदेश से, अफ्रीका से। तो यहाँ जो व्यक्ति विदेश में रहता हो तो उसे प्रवासी। और अंतेवासी का मतलब जानते हैं, गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला, तो ये होगा नहीं, प्रवासी होगा यहाँ पर, याद रखें। अट्ठाईस, जो एक से अधिक भाषाएं जानता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो ये बताना है एक शब्द। तो कुछ लोग कह देंगे यहाँ दुभसिया, दुभसिया नहीं मेरे भाई, ये सब गलत होगा। पढ़ा लिखा को साक्षर बोलते हैं तो होगा नहीं, और जो ज्ञान रखने वाले को यहाँ ज्ञानी बोलता है ये भी नहीं होगा। और जो एक से अधिक भाषाएं जानता हो उसके लिए जो सही अर्थ है हमारा ऑप्शन नंबर बी बहुभाषाविद, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर होगा। उनतीस में क्या है? जो पसीने से उत्पन्न हुआ हो उसके लिए क्या बोला जाता है? तो उसके लिए मेरे भाई स्वेदज होता है, स्वेदज, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और यहाँ अंडज जो अंडे से उत्पन्न हुआ हो ये हो जाएगा। आगे बढ़े हम उन्नीस में देखते हैं। तीस में एक बार कही गई बात को दोहराते रहना, एक, एक बार जो बात कह दिया जाता है, बहुत से ऐसे लोग होते हैं समाज में, एक बात कहते हैं उसी को दोहराते रहते हैं, तो उसे एक वाक्य में मेरे भाई पिष्ट पेषण बोला जाता है, पिष्ट पेषण। तो कहाँ है पिष्ट पेषण? यहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए में है, पिष्ट पेषण होता है, यही सही है। बाकी इसी के तर्ज पर और सारे शब्द बनाए गए हैं, ये सब गलत हैं, इन सब पे ध्यान न दीजिए।
आगे बढ़ें इकतीस में, निम्न में से कौन सा युग्म तद्भव तत्सम की दृष्टि से सही नहीं है? तो चार जोड़े हैं चारों ऑप्शन में। अब देखें हमारा तद्भव तत्सम आ गया। याद रखें मेरे भाई, तत्सम तद्भव को बहुत बड़ा रोल निभाएगा हम लोगों को, दस प्रश्न इसमें से आता है। तद्भव का मतलब ऐसे शब्द जो संस्कृत से हिंदी में आए लेकिन वो कुछ बदल कर हिंदी में आए, वैसे को वैसे नहीं आए, उसे हम लोग तद्भव कहते हैं। और तत्सम ऐसे शब्द जो संस्कृत से हिंदी में आए और वैसे की वैसे प्रयोग हिंदी में हो रहे हैं तो उसे हम लोग तत्सम कहते हैं। तो याद रखिएगा, अब हमें पूछ रहा है कौन सा जोड़ा तत् तद्भव तत्सम की दृष्टि से सही नहीं है, तो ये बताना है। तो यहाँ पर हमें क्या बताना है साथियों, इकतीसवां वाला प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है। तो देखें इकतीस वाला जो हमारा प्रश्न है ना, इसका जो सही उत्तर यहाँ पर होगा तो यहाँ पीशन पेषण यही गलत है हमारा। बाकी गिनना एक तरह का तद्भव है, उसका तत्सम गणना होता है। गौना तद्भव है, इसका तत्सम गमन, ये भी सही है। खोदना का छोदना, ये भी सही है, लेकिन ये डी वाला गलत है। यहाँ पर यहाँ पर मेरे भाई जो पीसन प्रेषण दे दिया है, यही यहाँ पर गड़बड़ी किया है। पीसन शब्द तद्भव है, यहाँ पर ये जो दिया है ये पीसन तद्भव है, इसका तत्सम मेरे भाई पीषण होना चाहिए, पीषण ये होना चाहिए था। तो फिलहाल डी हो जाएगा गलत हमारा, गलत पूछा तो गलत डी है। तो ये भी ध्यान दीजिए, अगर ये गलत है तो क्यों गलत है, और रहता तो सही हो जाता। ये चीज़ें करेंगे तो आपको दुगना तिगुना फायदा होगा। माँ का तत्सम क्या होगा, तो हमें पता है मेरे भाई, हम लोग आम भाषा में जो माँ का प्रयोग करते हैं, माँ एक तद्भव है। क्या है? तद्भव। तो इसका तत्सम मेरे भाई मातृ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए मातृ, और ये सब नहीं होंगे। आगे बढ़ा जाए, तैंतीस में करा है कौन सा तत्सम शब्द है। नीचे चार शब्द दिए गए हैं, उनमें से एक ही तत्सम है, उसी तत्सम को हमें पकड़कर बता देना है कौन सा हमारा तत्सम है तैंतीस वाले में। तो मेरे भाई यहाँ पूप या ऑप्शन नंबर ए में पूप दिया है, यही आपका तत्सम है, यही उत्तर होगा तैंतीस का ऑप्शन ए। पूप मेरे भाई तत्सम है, तो इसका तद्भव कुछ लोग पूछेंगे तद्भव क्या होता है मेरे भाई, पुआ, पुआ आप लोग खाए हो ना पकवान, तो इसका तद्भव पुआ होगा। चौंतीस में देखते हैं, निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द तत्सम हैं? सभी के सभी शब्द तत्सम ही हैं, उसमें तद्भव नहीं है। तो मेरे भाई यहाँ रक्तिका, मौक्तिक, लटन, ये तीन के तीनों शब्द मेरे भाई यह तत्सम है, यहाँ तद्भव कोई नहीं है चौंतीस वाले में। तो आगे चले हम लोग, ये यहाँ पर जो रक्तिका है तो इस इस बार जानते हैं, यहाँ मौक्तिक का मोती होगा, ऐसे ही यहाँ सभी शब्द तत्सम हैं। पैंतीस, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, तो यहाँ चार शब्द दिए गए हैं, उनमें एक ही तद्भव है, उसी तद्भव को हमें बता देना है। तो तद्भव मेरे भाई ऑप्शन नंबर ए अचरज, अचरज ये तद्भव है। इसका तत्सम की अगर बात करें तो अंगरक्षक, क्या अंगरक्षक हो जाएगा इसका तत्सम। तो चलें हम लोग आगे बढ़ें, पैंतीस छत्तीस में देखते हैं। निम्नलिखित में से बुभुक्षा, बुभुक्षा का तद्भव क्या है? बुभुक्षा तो तत्सम है, क्या ये तत्सम है, लेकिन इसका तद्भव पूछा है, तद्भव कौन सा है? तो बुभुक्षा का मेरे भाई तद्भव जो है भूख होगा, ऑप्शन नंबर बी भूख, भूख हो जाएगा। और यही हमारा बुभुक्षा का तद्भव शब्द है, तो तद्भव भूख था। अंगोछा, अंगोछा एक प्रकार का यहाँ तद्भव है और इसका अगर तत्सम जानना चाहें तो अंग प्रौछा, अंग प्रौछा हो जाता है अंगोछा का। और बिछोह का मेरे भाई विक्षोभ हो जाता है, विक्षोभ हो जाएगा। ऐसे छिलका का जो छिलका होता है, छिलका का ऐसे ही एक शलक हो जाएगा, क्या इसका शलक। तो सारी चीज़ों को याद रखिएगा, हम इसलिए बता देते हैं क्योंकि आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव का रूप है? तो नीचे दिए हुए एक शब्द तद्भव है, उसी तद्भव को शब्द का मतलब शब्द का तद्भव कौन सा होगा? शब्द एक तरह से हमें पता है ये तो तत्सम होता है, तो इसका तद्भव क्या होगा? तद्भव ये वाला शब्द, कुछ लोग इसे लगा देंगे बड़ा श वाला नहीं, ये छोटा श वाला शब्द, ये तद्भव है शब्द का। आगे बढ़े अड़तीस में, अड़तीस मेरे भाई तद्भव तत्सम की दृष्टि सर्वोत्तम युग्म कौन सा है? सर्वोत्तम शब्द युग्म, तो निम्नलिखित तद्भव तत्सम का सर्वोत्तम शब्द युग्म कौन सा है, मतलब सबसे अच्छा तत्सम तद्भव का कौन सा फिट हो रहा है यहाँ? तो पहले में दिया है गणेश गणेश, मेरे भाई गणेश तत्सम है, इसका तद्भव गणेश होगा, यही सही है। ऑप्शन नंबर ए हमारा उत्तर हो जाएगा। और यहाँ क्या गलत है मेरे भाई? दूल्हा, दूल्हा तद्भव है, इसका तत्सम मेरे भाई दुर्लभ होता है, दुर्लभ ये हो जाएगा। और यहाँ अनंत अन्यत्र दे दिया है अड़तीसवें वाले में, तो यहाँ जो अनत होगा, अनंत नहीं अनत, अनत का अन्यंत्र हो जाएगा। तो ऐसी ऐसी चीज़ों को हम लोग पढ़ेंगे तो हमें चीज़ें ज़्यादा क्लियर रहेंगी। आगे चलें थर्टी नाइन, देखें मेरे भाई क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा तत्सम तद्भव की दृष्टि से सही नहीं है? तो वो गलत है। तीन सही हैं, एक गलत है, उसी गलत को हमें पकड़ लेना है, कौन सा गलत है। तो मेरे भाई यहाँ ओष्ठ एक तत्सम है, इसका तद्भव ओठ होठ होता है, तो यानी पहले तत्सम दिया पहले तत्सम होना चाहिए, उसके बाद में ये तद्भव। तो ओष्ठ तत्सम, इसका तद्भव ओठ, ये भी सही है। स्रोत का तद्भव श्रोता सोता, और यहाँ जो सूत्र का सूत होता है ये भी सही है, लेकिन गलत यहाँ है ऑप्शन नंबर बी में। शत का मेरे भाई सौ होता है, सौ तो नहीं होता, तो यहाँ त नहीं रहना चाहिए था, तो ऑप्शन नंबर बी गड़बड़ था। चालीस, इनमें से तत्सम तद्भव का शुद्ध रूप, तो यहाँ पर मेरे भाई ये तो होगा नहीं, श्रेष्ठी हो जाता है, सेठ का श्रेष्ठी हो जाता है, श्रेष्ठ नहीं होगा, ये गड़बड़ हो गया। और यहाँ अरहट का अरघट होता है, अरघट, अरघट का रहट होता है, तो अरघट तत्सम है, इसका तद्भव रहट हो जाएगा। और यहाँ पर मेरे भाई कंकती का भी कंघी होता है, ये भी सही है, यहाँ पर ये तत्सम। और यहाँ मिष्ट का मीठा भी होता है, ये भी सही है यहाँ पर। तो फिलहाल इसमें दो के दोनों सही हो गया है, तो इसमें से कोई भी हो सकता है। तो आगे बढ़े हम लोग। इकतालीस, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन शुद्ध वर्तनी वाला हमारा शब्द है, उसे चयन कर दीजिए। शुद्ध वर्तनी वाला देखें, अब इकतालीस से हमारा शुद्ध वर्तनी वाला आ गया, तो यहाँ पर एक वस्तु कला दिया मेरे भाई, ये गलत है, तो वास्तुकला होता है, वस्तुकला नहीं, यहाँ व पे आ का मात्रा होना चाहिए था। अनुकूल मेरे भाई ये न पे ऊ इधर रहना चाहिए था, छोटा ऊ, तो ये भी गड़बड़ हो गया। शायद में मेरे भाई बड़ा श रहता है शायद, तो ये भी गड़बड़ है। तो सही यही है, जब तीन हमें क्लियर हो जाए ये गड़बड़ है, चौथा हम नहीं जानते रहे तो उसको भी लगा दें, क्योंकि चार में से एक ही होगा, तो आभरण ये सही है। बयालीस में देखते हैं हम लोग क्या है मेरे भाई। आप लोग जितना ज़्यादा प्रैक्टिस किए रहेंगे हिंदी मेरे भाई, हिंदी आपको धोखा नहीं देगी, ये मेरा गारंटी है आपको, क्योंकि जीएस आपके लिए थोड़ा चैलेंजिंग हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। हिंदी में तो छः टॉपिक ही है, कितना आएगा छः टॉपिक में से, तो सीधा सीधा हिंदी हमें प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है, तो कौन सा शब्द अशुद्ध है उसी को बताना है। तो देखिए मेरे भाई, महत्व भी ऐसे लिखा जाता है, सही है, दशम भी ऐसे लिखा जाता है, वाड्मय भी ऐसे लिखा जाता है, ये भी सही है। तो गलत यहाँ चिन्ह में है, लोग ऐसे लिख देते हैं लेकिन ये चिन्ह ऐसे नहीं लिखा जाता है, ये चिन्ह आधा ह, ह पे हलंत चिन्ह ऐसे करके लिखा जाता है। ये ये इस तरह से होता तब सही रहता है, ये चिन्ह गलत है। तो हमें अशुद्ध पूछा, अशुद्ध यही था। तिरालीस, तिरालीस मेरे भाई क्या है, निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना, जो वर्तनी शुद्ध हो उसी को हमें बताना है। तो देखें अनुनासिक, तो अनुनासिक में ये नु इधर रहना चाहिए था, ऊ छोटा ऊ, इसलिए ये गड़बड़। अननासिक, अननासिक कुछ नहीं होता है, अननासिक मेरे भाई कुछ नहीं होता है, तो यहाँ पर ये भी गड़बड़ हो गया। तो और जो सही है उपर्युक्त सही है, क्योंकि उपरोक्त भी लिखा जाता है लेकिन ये सही नहीं माना जाता है, सही उपर्युक्त माना जाता है ये। आगे बढ़े हम लोग चौवालीस में, शुद्ध वर्तनी का चयन करना है हमें, जो शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। देखें सौजन्यता, सौजन्यता, सौजन्य या सौजन्य, इनमें से मेरे भाई सबसे सही यही है और बाकी सब गलत हैं, क्योंकि सौजन्य लिखा जाता है और ये सब जो दिए हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है। आगे देखें पैंतालीस, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। तो जो शुद्ध वाक्य है मेरे भाई उसी को चयन करना है, एक ही शुद्ध है उसी शुद्ध को इन चारों में से बताना है। तो देखें रेडियो की उत्पत्ति कब हुई, मेरे भाई रेडियो की उत्पत्ति नहीं होती है, रेडियो की खोज होती है, याद रखिएगा आप लोग। तो ये गलत हो गया। तलवार एक उपयोगी अस्त्र है, तलवार एक उपयोगी अस्त्र है मेरे भाई, पैंतालीसवां हम कह रहा है, तो क्या ये सही है गलत है? तो ये भी गलत है, क्योंकि तलवार हाथ में पकड़कर मारा जाता है और जो हथियार हाथ में पकड़कर मारा जाता है उसे हम लोग शस्त्र बोलते हैं, और जो फेंक कर मारा जाता है उसे अस्त्र बोला जाता है। तो ये गड़बड़ हो गया ये भी। मैं प्रतिदिन पानी से पौधों को सींचता हूँ, मेरे भाई जब सिंचाई की बात आती है उसमें पानी मौजूद रहता है पहले से, तो यहाँ पानी नहीं लगाना चाहिए था, सिर्फ कहना चाहिए था मैं प्रतिदिन पौधों को सींचता हूँ ऐसे, तो ये भी गड़बड़ हो गया। वे मुस्कुरा दिए, तो यही सही है, ऑप्शन डी हमारा सत्य, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, यही सही है। तो हर चीज़ को मैं क्लियर कर रहा हूँ जिससे आप लोग कंफ्यूज न हो मेरे भाई, क्योंकि इतनी महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में जो है हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है, हर एक ऑप्शन हमारे लिए महत्वपूर्ण है। निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य को पहचानिए, तो चारों ऑप्शन में से एक शुद्ध है, उसी शुद्ध को हमें पकड़ना है। तो देखें क्या लिखा है, मैं तुमको कुछ कहता है, तो मैं तुमको कुछ कहता है मेरे भाई ये गड़बड़ है। छियालीस वाला हमारा जो है तो यहाँ हूँ रहना चाहिए था, मैं तुमसे कुछ कहता हूँ ऐसे रहना चाहिए था, तो ये गड़बड़ हो गया। मैं और मेरी माँ घूमने वाली हैं, तो पहला गलती यहाँ मैं की जगह मैं होना चाहिए था, मैं और मेरी माँ घूमने जाने वाले हैं, तो ऐसे होना चाहिए था, तो यहाँ वाली की जगह वाले, ये भी गड़बड़ है, तो ये भी गड़बड़ हो गया। प्रत्येक को पाँच पाँच रुपए दिए जाए, तो यही सही है, प्रत्येक को पाँच पाँच रुपए दिए जाए, यहाँ कोई गड़बड़ी नहीं है, यही सही है हमारा। और जो डी में दिया है तुम्हारे को जाना है, तुम्हारे की जगह मेरे भाई तुम्हें लिखना चाहिए था, तुम्हें जाना है, तो इसलिए यह भी गड़बड़ है। तो हमारा सी सत्य है यही। आगे देखें हम लोग सैंतालीस में, नीचे लिखे वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है। चार वाक्यों में फिर वही बात, हमें शुद्धता की जांच करनी है। तो देखें सब एक ही प्रकार के कहना चाहते हैं, यहाँ हमें पकड़ना बहुत आसान है क्योंकि सारी बातें एक ही हैं, सिर्फ उलट पुलट कर लिखा है, जो सही है उसी को बताना है। देखिए लिखा है इन दस वर्षों में देश ने काफ़ी प्रगति की है। सैंतालीसवां में ये है, इन दस वर्षों में देश ने काफ़ी प्रगति की है, तो यही वाला हमारा सैंतालीस का सही है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। और यहाँ देख रहे हैं इन दस वर्षों में देश ने काफ़ी प्रगति की, तो ये भी गड़बड़, ये भी गड़बड़ है, ये भी अपना समय बचाकर जब आपको चीज़ें पता चल जाए हाँ ये क्लियर है, तो वहाँ पढ़ा नहीं रहे हैं क्योंकि आप एग्जाम देने जाएंगे वहाँ लगाकर ऑप्शन तुरंत भागिए अपना समय बचाने के लिए। फिलहाल हिंदी में समय अच्छा खासा होता है। अड़तालीस में देखें क्या है, निम्नलिखित वाक्यों में से एक, निम्नलिखित वाक्यों में एक वाक्य व्याकरण की दृष्टि से, उस यानी उसमें व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध है, उसे पहचानिए। तो कौन सा इसमें शुद्ध है उसी को पहचाना, यानी तीन गलत हैं एक सही है, उस सही वाले को हमें पकड़ना है। तो दूध में कौन पड़ गया, तो मेरे भाई यहाँ गलत है ये अड़तालीस में जो हमें लिखा है दूध में कौन पड़ गया, तो ये गलत है। यहाँ पर ये कोई सेंटेंस में यहाँ कोई मतलब नहीं समझ में आ रहा है अड़तालीस वाला, ये हमें गलत लग रहा है क्योंकि मेरे भाई दूध में क्या पड़ गया रहना चाहिए था, कौन नहीं है, ये गड़बड़ है। तो वह सुंदर शोभा धारण कर रहा है, तो ये भी गलत मेरे भाई, ये क्या है, तो ऐसे लिखना चाहिए था, इसको लिखना था तो उसकी शोभा सुंदर थी ऐसे करके, या इस तरह से देखने में ही गड़बड़ है, तो फिलहाल छोड़ें। वह स्वयं आएगा, तो यहाँ पर जो है वह स्वयं आएगा, तो यही सही है यहाँ पर वाक्य की दृष्टि से। तो अड़तालीसवें का हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर सी सत्य है हमारा। आगे बढ़ें, ये भी गड़बड़ है, वाक्य और वाक्य के भेदों पर प्रकाश डालिए, ये भी सही नहीं है, तो जो सही है हमारा ऑप्शन नंबर सी अड़तालीस का। आगे बढ़ें, उनचास, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। तो जो तीन में तीन गलत हैं एक सही है, उसी को सही बताना है। और भले की बात यह है कि हमारे चारों ऑप्शन एक ही चीज़ कहना चाह रहे हैं, तो शुद्ध वाक्य में कौन सबसे शुद्ध है मेरे भाई? चंद्रयान ने, भारत ने चंद्रयान थ्री लॉन्च किए हैं, ये भी गड़बड़ है। तो ऐसे होना चाहिए था भारत ने चंद्रयान थ्री लॉन्च किया, तो ऐसा शब्द हमें डी में मिलता रहा है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सत्य है हमारा, यही सही है। आगे बढ़ें, पचासवां में क्या कह रहा है मेरे भाई, एक वाक्य त्रुटिपूर्ण है, एक वाक्य गड़बड़ है, उसी गड़बड़ी को आप पहचान कर हमें बता दीजिए। तो देखें क्या है मेरे भाई त्रुटिपूर्ण, संभवतः मैं रविवार को आ जाऊंगा, तो ये सही बात है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं लग रही है, सही है। जीती मक्खी निगल नहीं जाती, तो इसमें भी कुछ गड़बड़ी तो नहीं लग रहा है। फिलहाल आगे देखते हैं कुछ मिलता हो, क्योंकि हमें त्रुटिपूर्ण बताना है। सी में विद्या सदैव, तो देखें यहाँ हमें गड़बड़ी लग रही है, विद्या सदैव साथ रहने वाला धन होता है, तो विद्या सदैव रहना चाहिए, गड़बड़ी यहाँ है, सदैव की जगह सदैव रहना चाहिए था और साथ रहने वाली धन होती है, तो यहाँ पर ये होने चाहिए थे, ये सब यहाँ गड़बड़ी किया, यही गलत है और बाकी सब सही है अपनी जगह पे। आगे देखें इक्यावन में, तो इक्यावन से हमारा मेरे भाई विशेष विशेषण आ गया, तो हमें पता है मेरे भाई विशेष, हम थोड़ा सा आपका समय लें तो बता दें विशेष क्या होता है और विशेषण क्या होता है, बहुत जल्दी से बताएंगे। जैसे गाय काली है, तो काली जो है मेरे भाई वो विशेषण हो गया, काली ये विशेषण हो गया। जो शब्द किसी संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हों उसे विशेषण कहा जाता है। जैसे काली गाय की विशेषता बता रही तो काली विशेषण हो गया, और यहाँ गाय जिसकी विशेषता बताई जा रही है, यानी यहाँ गाय की विशेषता बताई जा रही है, तो गाय यहाँ पर विशेष हो गया। तो चीज़ें आप समझ गए होंगे। तो चलें हम लोग इक्यावन से विशेषण शब्द कौन सा है इसे पहचानते हैं। तो विशेषण यहाँ मेरे भाई पहाड़, प्यार, मृत्यु, तीन चीज़ें दी हुई है, तीनों विशेष से हैं। विशेषण सी है बौद्धिक। जब आपको कुछ न समझ में आए तो आप एक मोटी मोटा याद रखिए, मूल शब्द, जो मूल शब्द होते हैं वो ज़्यादातर जो है विशेष होते हैं, और जो मूल शब्द से तोड़ मरोड़ कर कोई गौण शब्द बना दिया जाता है, सेकेंडरी शब्द, वो विशेषण हो जाता है। तो यहाँ देखो बुद्धि मरोड़ कर बौद्धिक बनाया गया है, तो ये हमारा ये विशेषण है। तो फिलहाल ये नब्बे परसेंट सौ परसेंट नहीं, लेकिन ज़्यादातर काम कर जाता है ये। दूसरा रास्ता ये होता है पकड़ने का कि आप जो है कोई सेंटेंस में फिट कर दें, जैसे बौद्धिक व्यक्ति गया तो वहाँ व्यक्ति के आगे बौद्धिक लगा देंगे तो यह जो है उसकी विशेष विशेषण हो जाएगा। बावन में देखें, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य है, तो विशेष से बताना है कौन सा शब्द विशेष है। तो देखें गांव, गांव हमारा विशेष होगा क्योंकि यह मूल शब्द है, मैं बताया ना ये भी काम करता है ज़्यादातर। और गांव से गंवार बन गया, गांव से गंवई, गांव से गंवारू, ये सब विशेषण है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सत्य है।
तिरपन में देखते हैं मेरे भाई, बहुत बढ़िया। इलाहाबादी अमरूद सिंदूरी लाल होता है, तो इसमें प्रविशेषण बताना है। प्रविशेषण मतलब मेरे भाई जो विशेषण का विशेषणता बताए उसे प्रविशेषण कहते हैं। तो जैसे वह बहुत तेज जा रहा है, वह तेज जा रहा है तो वहाँ तेज क्या हो गया, वो हो गया तो बहुत, इसीलिए सिंदूरी लाल। जैसे ऐसे कहता इलाहाबादी अमरूद लाल होता है, तो लाल यहाँ विशेषण हो गया, लेकिन सिंदूरी लाल होता है इसका प्रविशेषण हो गया, तो यहाँ सिंदूरी शब्द प्रविशेषण है। आगे देखें चौवन में, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समुदायवाचक विशेषण है? तो विशेषण जो होता है कई प्रकार का होता है मेरे भाई, समुदायवाचक, क्रमवाचक, संज्ञावाचक और ऐसे समूहवाचक। तो समुदायवाचक मतलब ये समुदाय के बारे में पूछ रहा है, समुदायवाचक, तो यहाँ मतलब ग्रुप की बात कर रहा है, तो पांचों, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, क्योंकि पांचों मतलब ये ग्रुप की बात किया जा रहा है, ग्रुप की, ऑप्शन नंबर ए। और ये पांच जो है ये तो गणनावाचक हो गया, तीसरा क्रमवाचक हो गया और ये भी क्रमवाचक हो गया। आगे बढ़ें पचपन में, मौसम आज कुछ सुहावना सा है, में सुहावना शब्द किसका पर्याय परिचायक है? तो आज मौसम आज सुहावना सा है, तो इसमें पूछ रहा है सुहावना क्या है, किसका परिचायक है, क्रिया विशेषण, विशेषण, विशेष या संज्ञा। तो पचपन वाले मेरे भाई हमारा जो है ये विशेषण है। तो क्यों ये मौसम की विशेषता बता रहा है, मौसम कैसा है, सुहावना है, तो ये मौसम विशेषता बता रहा है, इसलिए विशेषण हो गया। आगे बढ़ें छप्पन में, क्षणभंगुर, क्षणभंगुर किस प्रकार का विशेषण है? तो क्षण क्षणभंगुर पहले तो ये जान लीजिए विशेषण है, किस प्रकार का विशेषण है, तो ये कालबोधक विशेषण है। क्यों? क्योंकि क्षण मतलब पल भर, बहुत समय की बात कर रहा है यहाँ, तो कोई क्षण भर में भंगुर हो जा रही है, तो यहाँ काल यानी समय का बोध करा रहा है, तो कालबोधक विशेषण। सत्तावन में देखें, सत्तावन में क्या कह रहा है भाई, सीता की खोज के लिए हनुमान को अगाध सागर को पार करके जाना, पार करके करने के लिए पुल से नहीं आकाश मार्ग से जाना पड़ा। तो यहाँ पर मेरे भाई एक चीज़ हमें देखने को मिला, सागर को, अगाध सागर मानी गहरा सागर, तो यहाँ सागर जो है हो गया विशेष हो जाएगा, अगाध जो है विशेषण हो जाएगा। तो इसमें विशेष का हमें चयन करना है सत्तावन वाले में, तो विशेष क्या हो जाएगा, सागर हो जाएगा। अगर विशेषण पूछता तब ये अगाध हो जाता। आगे बढ़ें, अट्ठावन, आसमान का रंग नीला है। जैसे मैं बताया ना, आसमान का रंग नीला है, तो इसमें विशेष क्या है पहचाने, तो आसमान मेरे भाई यहाँ विशेष हो जाएगा, अट्ठावन का बी हो जाएगा हमारा। तो यही जैसे भैंस काली है तो काली तो विशेषण हो गया, और ये किसकी विशेषता बता रहा है, भैंस की, तो भैंस विशेष हो गया। उसी प्रकार आसमान नीला है तो ये हो जाएगा हमारा। आगे बढ़ें, 59, निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द विशेषण हैं? तो सभी के सभी शब्द विशेषण हैं मेरे भाई, उसमें एक भी, एक भी विशेष नहीं होना चाहिए 59 में। तो देखें, क्षणिक क्षण से बना है, सुखी सुख से बना है, सामयिक समय से बना है, तो ऑप्शन नंबर ये हमारा ये विशेषण हो जाएगा। इसमें सभी के सभी विशेषण हैं और सब में कुछ इधर उधर हैं, लेकिन यही सत्य है। 60 में विशेषण विशेष की दृष्टि से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो एक तरफ विशेषण होनी चाहिए, दूसरी तरफ विशेष होना चाहिए, तो किसमें गड़बड़ी है उसे बताना है। तो देखें हमारा जो साठवां है मेरे भाई, वो यहाँ पर ए जो है ना, अपेक्षा, अपेक्षा विशेष से है, ये अपेक्षा विशेष से है और विशेषण अपेक्षित है, तो ये उल्टा दे दिया है। पहले हमें विशेषण होना चाहिए था, यानी अपेक्षित को इधर रहना चाहिए था और अपेक्षा को इधर रहना चाहिए, तब सही रहता, इसीलिए यह गड़बड़ हो गया। तो गड़बड़ पूछा हमने, फॉल्ट को बता दिया, और बाकी सब सही है अपनी जगह पर। आधारित आधार, रोमिल हमारा विशेषण है, इसका विशेष मतलब विशेष रोम हो जाएगा। ईश्वरी विशेषण है, इसका विशेष ईश्वर हो जाएगा। तो हमारा ए गड़बड़ था, क्यों? क्योंकि इसमें उल्टा दे दिया। तो साथियों हम लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से आज की हमारी जो Practice Set थी, सामान्य हिंदी की छठवीं Practice Set देख लिया। इसके बाद हम लोग ये सामान्य हिंदी की सातवीं Practice Set लेकर आएंगे और हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में सातवीं में। तब तक के लिए नमस्कार।